Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस वीडियो में हम देखेंगे GDP और economic growth जो कि इंडिया के लिए जितने भी फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन और Rating agency ने प्रेडिक्ट किया है उसके बारे में। वीडियो काफ़ी छोटा सा है, आप इसे ज़रूर एंड तक देखें। तो ये बहुत जल्दी जल्दी चेंज होता है, तो इस वीडियो में जो भी बताया जाएगा वो सारे रिसेंटली अपडेटेड हैं और इससे एक दो सवाल तो आपसे एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। और वीडियो शुरू करने के पहले यही कहूँगा कि आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो आप रिसेंट के जो बैंकिंग फाइनेंशियल अवेयरनेस है, computer awareness, RRB PO और असिस्टेंट के लिए उस वीडियोस को आप एक बार ज़रूर देख लें एग्जाम के पहले रिवीजन के तौर पे। और static banking के भी एक प्लेलिस्ट है, उन सभी वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उन सारे वीडियोस को आप एक बार ज़रूर देख लें। तो GDP economic growth by financial organisation and rating agency for India. सबसे पहले बात करेंगे Moody's, जो कि न्यूयॉर्क बेस्ड है। इसने जो प्रोजेक्ट किया इंडिया का GDP growth rate वो है 9.6% इस ईयर के लिए 2021 के लिए, और फाइनेंशियल ईयर 2022 वित्त वर्ष, अगले वर्ष वित्त वर्ष 2022 के लिए ये प्रेडिक्शन है 9.3%। सारे इसमें अपडेटेड बताए जाएंगे। तो Moody's का दो है 9.6% और 9.3% for this year and for fiscal year 2022। दूसरा है मॉर्गन स्टैनली, जो कि न्यूयॉर्क बेस्ड है। इसने प्रोजेक्ट किया इंडिया का जो GDP growth rate वो है 10.5% फॉर फिस्कल ईयर 2022। जो ज़रूरी है और जो इसका फाइनल है वही इन सारे वीडियोज़ में है। तो इसका अगर फिस्कल ईयर 22 बताया जा रहा है तो सिर्फ वही ज़रूरी है, 21 का वो अपडेट लिस्ट कोई मायने नहीं रखता। तो मॉर्गन स्टैनली ने जो प्रोजेक्ट किया इंडिया का फिस्कल ईयर 22-22 के लिए 10.5%। तीसरा है in August 2021 INDRA's India ratings and research agency downgraded the India's GDP for fiscal year 2022 to 9.4%, नौ पॉइंट नौ दशमलव चार प्रतिशत पे रखा है वित्त वर्ष 2022 के लिए। Fitch ratings ने एक रिपोर्ट जारी किया, report card India Indian Fitch rating released Indian banks 2021 report card has reduced India's GDP growth forecast for fiscal year 22 to 10%। तो इसने अपडेट किया था जुलाई में, तो 10% इसने प्रोजेक्शन रखा है GDP भारत के लिए वित्त वर्ष 2022 के लिए Fitch rating. पांचवा है एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक। इसने प्रोजेक्ट किया 2000 वित्त वर्ष 2021-22 के लिए 10% और वित्त वर्ष 2022-23 के लिए 7.5% प्रतिशत। India GDP, GDP growth rate for fiscal year 21-22 10% and fiscal year 22-23 7.5%। ADB Asian development bank, जिसका हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में। Care ratings, Care ratings has estimated India's GDP growth forecast in fiscal year 22 at the range of 8.8 to 9%। वित्त वर्ष 2022 के लिए 8.8 से 9% तक के लिए ये प्रोजेक्ट किया है।
फिर बात करते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसने रिपोर्ट जारी किया fault lines widen in the global recovery, world economic outlook. तो आपसे एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक किसने रिलीज़ किया, जारी किया, तो वो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। India's GDP growth was forecasted to be 9.5% for fiscal year 21-22। वित्त वर्ष 2021-22 के लिए 9.5% रखा गया है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। फिर बात करते हैं नेशनल स्टैटिस्टिक ऑफिस, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ, इसने एस्टिमेट किया है इंडिया का GDP फिस्कल ईयर 21 के लिए कॉन्ट्रैक्शन पे रखा 7.3%, 7.3% फॉर फिस्कल ईयर 21। फिर बात करते हैं OECD, organisation for economic cooperation and development, OECD ने इंडिया का GDP प्रोजेक्ट किया 2021 के लिए 9.9% पे। आपसे एक सवाल पूछता हूँ कि OECD का हेडक्वार्टर कहाँ है? Organisation for economic cooperation and development. Please write in comment box the headquarter of OECD। जून में एसबीआई ने GDP प्रोजेक्ट किया था, एस्टिमेट किया था फिस्कल ईयर 22 के लिए, वित्त वर्ष 2022 के लिए वो था 7.9%। तो SBI estimated India's GDP growth for fiscal year 22 at 7.9%। World bank, विश्व बैंक ने जारी किया ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स रिपोर्ट, जिसमें इंडिया का GDP एस्टिमेट ग्रोथ रखा गया है 8.3% फॉर फिस्कल ईयर 22, वित्त वर्ष 2022 के लिए 8.3% रखा गया world bank के द्वारा। और world bank और जो भी international organisation भारत को स्टेट्स के लिए फिर जो भी प्रोजेक्ट के लिए जो फंडिंग करता है, लोन्स एग्रीमेंट, उसका भी एक वीडियो 2 दिन पहले आया, उसे आप ज़रूर देख सकते हैं। Different loans and funds by various international organisation and banks, वो वीडियो 2 दिन पहले ही आया था, उसे भी आप ज़रूर देख सकते हैं। फिर बात करते हैं ICRA क्या है, information and credit rating agency, forecast India's GDP growth rate at 8.5%। फिर जो है India based confederation of Indian industry CII, CII ने एक्सपेक्ट किया है इंडिया का GDP ग्रोथ इस वित्त वर्ष के लिए 2021-22 के लिए ये रखा है 9.5%, 9.5%। CII के अभी प्रेजेंट चेयरमैन कौन है, इसको भी आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। Present chairman of confederation of Indian industry CII के अभी प्रेजेंट चेयरमैन कौन है। फिर बात करते हैं S&P, standard and poor global ratings, इसने रखा है GDP अगले वित्त वर्ष 2022 के लिए 9.5%, 9.5% वित्त वर्ष 2022 के लिए by standard and poor global ratings. UNCTAD, United Nation conference of trade and development, Geneva based UNCTAD has pegged India's economic growth rate to hit a 4 year high of 7.2% for 2021। सितंबर में इसने रिपोर्ट जारी किया जिसमें इसने भारत को प्रोजेक्ट किया economic growth ऑफ 7.2%।
Nomura, Nomura ने भी जो इंडिया का GDP फोरकास्ट किया वो 2022 के लिए किया है। इसमें चेंजेस किया point seven percent percentage points के लिए 7.7% पे, तो फाइनल इसने प्रोजेक्ट किया 7.7% पे वित्त वर्ष 2022 के लिए। RBI reserve bank of India ने इसने जुलाई 27 जुलाई को रिपोर्ट जारी किया था इंडियाज फिस्कल ईयर 22-23 यानी वित्त वर्ष 2022-23 के लिए GDP फोरकास्ट किया 10.5% और इस वित्त वर्ष के लिए 21-22 के लिए क्या रखा है 9.5%। तो RBI ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन सभी में। तो इसने जो एमपीसी कमेटी रिपोर्ट में जो ये किया था, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की रिपोर्ट में, उसमें जो डिसीजन लिया था, उसमें प्रोजेक्ट किया था, फोरकास्ट किया था 10.5% था और 21-22 के लिए था 9.5%। तो ये कुल 18 हैं, इससे बाहर नहीं आएगा। तो जो भी GDP economic growth प्रोजेक्शन था ये सभी इस वीडियो में बताया गया है। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। So thank you very much for watching the video. Thank you.